हेलो गाइस, तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आपके मोबाइल में स्क्रीन रिकॉर्डिंग करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है। यानी जैसे यहाँ पर स्क्रीनशॉट का ऑप्शन आ रहा है और यहाँ से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, लेकिन screen recording करने का ऑप्शन यहाँ से नहीं आ रहा है। तो आप screen recording के ऑप्शन को यहाँ पर कैसे ला सकते हो उसके बारे में आपको बताऊंगा। तो वीडियो को पूरा एंड तक ध्यान से देखना है, मैं आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, screen recording करने के लिए ऑप्शन की आपको आवश्यकता होती है, क्योंकि ऑप्शन के बिना आप screen recording को चालू नहीं कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको जब screen recording का ऑप्शन नहीं दिखा देता है तो उसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर देखिए साइड में थ्री डॉट दिखाई दे रहे हैं, ऊपर देखिए राइट साइड में, तो आपको थ्री डॉट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद में दो ऑप्शन आपके सामने खुलकर आएंगे, जहाँ पर एक है edit tiles and media input output, तो आपको एडिट टाइल्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद में देखिए यहाँ पर आपके सारे ऑप्शन आ जाएंगे जो आपके स्टेटस बार और शॉर्टकट में दिखाई देते हैं। तो यहाँ पर देखिए, और नीचे जो ऑप्शन है जहाँ पर प्लस का आइकन है और ऊपर माइनस का आइकन है, यानी आपको जो भी ऊपर से हटाना है जो अभी आपके वर्तमान समय में ऊपर स्टेटस बार में आ रहे हैं, तो आप यहाँ से माइनस के आइकन पर क्लिक करके यहाँ से उनको डिलीट कर सकते हैं। और आपको कोई नया ऑप्शन ऊपर ऐड करना है तो आपको यहाँ पर प्लस वाले आइकन से सेलेक्ट करके ऊपर आपको डाल देना है। तो यहाँ पर देखिए मैं लाता हूँ, तो screen recording का ऑप्शन कहाँ पर है देखते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, सबसे लास्ट में screen recording का ऑप्शन है। तो यहाँ पर मैं देखिए प्लस के आइकन पर क्लिक करता हूँ। प्लस के आइकन पर क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों ऊपर सीधा ऐड हो चुका है। ऊपर जहाँ पर जो ऑप्शन अभी शो हो रहे हैं उसमें ऐड हो गया है। तो अभी मैं आपको ऊपर से लाके दिखाता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पर आ चुका है। अभी मैं फिर से यहाँ लाता हूँ। तो ये देखिए सबसे लास्ट में screen recording का ऑप्शन आ रहा है और यहाँ से आप अपने मोबाइल की screen recording को इनेबल कर सकते हैं। तो दोस्तों यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों। धन्यवाद।